बस छोटा सा ये एक मंत्र बोल दो, जिसे भी आप चाहते हैं वो आपका हो जाएगा। जिससे भी आप शादी करना चाहते हैं, जिसे भी आप पसंद करते हैं, वो आपका हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, chanakya niti चाणक्य द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है, जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। जानिए चाणक्य की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियाँ जो जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी अपने जीवन शास्त्र में बहुत सारी नीतियों का उल्लेख करते हैं। आचार्य चाणक्य जी बहुत बड़े विद्वान थे। उन्होंने अपने जीवन में chanakya niti में बहुत सारी बातें लिखी हैं। चाणक्य जी की नीतियों के ऊपर चलकर आप अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। चाणक्य जी ने अपने व्यवहारिक ज्ञान के अंदर बताया कि आप किसी को भी अपने बस में कर सकते हैं, चाहे सामने वाला कितना भी घमंडी क्यों ना हो। तो दोस्तों, हम सामने वाले को अपने बस में कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में जानने के लिए आप ये आज का वीडियो आखिर तक ज़रूर देखते रहें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि आपको हमारे चैनल के माध्यम से ऐसा ही ज्ञान सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्तों, अगर आप भगवान Shri Krishna की कृपा पाना चाहते हैं, आप भगवान Shri Krishna के सच्चे भक्त हैं, तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिख दें। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आज के वीडियो की ओर। दोस्तों, आचार्य चाणक्य ने अपने नीति शास्त्र यानी कि chanakya niti में बताया है कि हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार एक उपाय का जिक्र किया है। अगर इस उपाय को आप कर लेते हैं दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र और वास्तुशास्त्र का ये एक ऐसा छोटा सा उपाय जो आपको आपकी मोहब्बत दिला सकता है, आपको आपकी ज़िंदगी दिला सकता है। दोस्तों, हर कोई इंसान एक दूसरे इंसान के साथ जुड़ा होता है। दोस्तों, इंसान सामने वाले को अपने बस में क्यों करना चाहता है? वो सामने वाले को इसलिए अपने बस में करना चाहता है कि वो उस व्यक्ति से प्यार करता है, उस पर मोहित हो चुका होता है, उसकी दीवानगी का वह प्रेरित हो चुका होता है। उसकी दीवानगी में फंसने के बाद उसके मन में दिन रात उसके ख्याल आते हैं। अगर आपके साथ भी ये हो रहा है तो आप सामने वाले को अपने बस में कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बस आपको ये एक छोटा सा उपाय करना होगा। अगर आप इस उपाय को कर लेते हैं तो आपको आपकी मोहब्बत मिल जाएगी। आप जिस भी स्त्री से मोहब्बत करते हैं वो आपकी हो जाएगी। चलिए दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि आखिर वो ऐसा कौन सा मंत्र है जिसके ज़रिए आप अपनी स्त्री को पा सकते हैं, आप उसे अपने प्यार में अपने बस में कर सकते हैं। चलिए आपको बताते हैं।
कामाख्या देवी, कामाख्या देव, जहाँ बसे इस्माइल जोगी। इस्माइल जोगी ने लगाई फुलवारी, फूल तोड़ लेना चमारी, जो इस फूल को सूंघे बस, तीस मन के हरे बस, बस्यम करो बस्यम करो। दोस्तों बस आपको ये एक मंत्र बोलना है। याद रहे आपको इस मंत्र को 21 बार बोलना है। दोस्तों इक्यावन बार उस स्त्री का नाम लेना है। दोस्तों जैसे ही आप इस मंत्र को करेंगे वो स्त्री आप पर बहुत ज़्यादा मोहित हो जाएगी। आप अगर उस स्त्री से शादी भी करना चाहते हैं तो वो शादी भी करेगी। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों बस आपको ये एक छोटा सा उपाय करना होगा। जी हाँ दोस्तों, ये उपाय एक इतना छोटा सा उपाय है, अगर आप इसे करते हैं तो दोस्तों आप अपने प्यार को पा सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आने वाली नेक्स्ट वीडियो में।